Dear friends, sample question paper 2021-22 के लिए बोर्ड ने Term 1 एग्जाम के लिए जारी किया है, तो उसका सॉल्यूशन हम देख रहे हैं मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड का। इससे पहले मैथमेटिक्स बेसिस, बेसिक का आपका, हिंदी का, इंग्लिश का, उसके अलावा साइंस, सोशल साइंस और संस्कृत और भी जो आपके सब्जेक्ट है, कंप्यूटर, आईटीज़ और बिजनेस, जो जिसने बिजनेस ले रखा है और जिसने अकाउंट्स ले रखा है, उन सभी को सॉल्व कर दिया गया। तो आप उनके आंसर्स की दे सकते हैं। यहाँ पर भी मैं आपको आंसर की ही बता रहा हूँ, इसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन अभी फ़िलहाल नहीं दूंगा। मैं आपको पूरा का पूरा लाइव सॉल्व कराऊंगा, इस paper को समझाऊंगा कि कैसे कैसे सॉल्व करना है और इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आते हैं घुमा करके तो क्या होगा वो भी मैं आपको समय रहते ही बता दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके सॉल्यूशन से। सॉल्यूशंस में हम केवल आंसर की देखेंगे। तो पहले क्वेश्चन में जो है आपको एलसीएम और एचसीएफ के लीस्ट कंपोजिट जो है आपको वो प्राइम नंबर कौन सा होगा, तो two ratio one B option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको जो है ए ऑप्शन करेक्ट करना है, 9 वैल्यू सही आएगी। थर्ड ऑप्शन में आपका 250 मीटर जो है, अ, वैल्यू आएगी और फोर्थ क्वेश्चन में आपका 19.2 सेंटीमीटर जो है आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 5 में जो वैल्यू आएगी वो आएगी थ्री बाई फोर, प्रोबेबिलिटी की बात हो रही है तो थ्री बाई फोर आएगा इसका आंसर। इसके बाद आते हैं हम, अ, सिमिलरिटी वाले में, तो यहाँ पर आ जाएगा रेशो जो है टू रेशो थ्री। उसके बाद में आपका जो बीटा की वैल्यू निकालनी है वो आ जाएगी 90 डिग्री। उसके बाद में नेक्स्ट जो prime factor of denominator of a rational number with the decimal expansion ये है, तो इसका क्या हो जाएगा टू कॉमा फाइव। इसके बाद हम बात करते हैं लाइन एक्स और वाई जो है इनको दे रखी है तो ये कैसी होंगी, तो इंटरसेक्टिंग होगी। इसके बाद में डिस्टेंस ऑफ पॉइंट जो दे रखी है आपको ओरिजिन से कितनी होगी, तो ओरिजिन से निकालने का फॉर्मूला हमें पता है डिस्टेंस लाइन का, तो under root sixty one units हो जाएगी। उसके बाद में हम बातें करें तो इलेवेंथ क्वेश्चन की बात करें तो ये जो आपका हो जाएगा ए इरेशनल नंबर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात है तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये आपका बारहवां क्वेश्चन है। बारहवें क्वेश्चन में यानी कि ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन में सी ऑप्शन करेक्ट होगा, 4 आंसर आएगा। थर्टीन क्वेश्चन में आपका बी इक्वल्स टू ज़ीरो आ जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन आपका 0 आएगा और 14 में भी आपका ए ऑप्शन आएगा, इसकी भी वैल्यू 0 आएगी। नेक्स्ट जो 15 क्वेश्चन है इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा, जिसमें 40 ऑप्शन लिखा हुआ है और आपका 16 क्वेश्चन का 15 आंसर आएगा, 15 सेंटीमीटर, जो कि बी ऑप्शन करेक्ट है इसमें। आते हैं सेवनटीन्थ क्वेश्चन पे। सेवनटीन्थ क्वेश्चन में बी ऑप्शन करेक्ट हो गया, 6 सेंटीमीटर आएगा और 6 सेंटीमीटर के बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन में जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जिसमें 0 आपकी वैल्यू है। नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन में डी ऑप्शन करेक्ट होगा, ten x minus fourteen y equals to minus four. ये मैं आपको केवल आंसर की बता रहा हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आपको कंप्लीट इसका सॉल्यूशंस दे दूंगा, आपको लाइव बता दूंगा या फिर आपको ऑन बोर्ड में समझा दूंगा इन सभी क्वेश्चंस को कैसे आपको सॉल्व करने हैं, इसका क्या प्रोसीजर होगा, वो सब कुछ मैं आपको बाद में बता दूंगा। पहले मैं आंसर्स की बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स बोल रहे हैं केवल आंसर की बता दो सर, हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे और जब हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमें सब कुछ समझ में आ जाएगा, फिर भी कोई डाउट होगा तो हम पूछ लेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो बीसवें क्वेश्चन में यानी कि ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन में फोर बाई थर्टीन जो है इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट जो सेक्शन बी स्टार्ट होता है तो इसमें आपका जो क्वेश्चन है इसमें हमें करना है, तो इसका जो ट्वेंटी वन नंबर है आंसर उसका आ जाएगा C option correct four. Twenty two number की बात करें तो ट्वेंटी टू नंबर में इस टाइप का एक ग्राफ है, ग्राफ को ड्रॉ किया गया है और इस ग्राफ से जो आपको आंसर निकालना था उसका राइट आंसर जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जिसमें सिक्स स्क्वायर यूनिट्स जो है इसका आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है आपका, तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो बोलता है ये साइन कॉस की टर्म में है, तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो टू आ जाएगा। ट्वेंटी फोर्थ नंबर का आंसर नंबर एक को राइट करना है आपको, फाइव इसका आंसर आएगा। ट्वेंटी फाइव में सी ऑप्शन को राइट करना है, इसमें थर्टी एट आएगा। ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन में ए ऑप्शन करेक्ट होगा जिसमें इलेवन बाई थर्टीन आ जाएगा। ट्वेंटी सेवन में आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा जिसमें इलेवन बाई थर्टी सिक्स आ जाएगा। आपका एक भी आंसर मैं गलत नहीं बताऊंगा, चिंता करने की जरूरत नहीं है। टोटल आंसर करेक्ट है, बस आपको सॉल्व करके यही आंसर आपको लाने हैं और यही आपका रियल आंसर है। इसके बाद में मैंने जैसे बताया मैं आपको बाद में बता दूंगा सारी डिटेल एक्सप्लेनेशन। और उसके अलावा जो भी आपके सब्जेक्ट्स है जिसमें इंग्लिश, हिंदी, आपका social science, S S T, Sanskrit, business studies जिसने लिया है, या एलिमेंट ऑफ साइंस अकाउंटेंसी जिसने लिया है, कंप्यूटर जिसके पास है, I T जिसके पास है, तो उन सभी के लिए हमने क्वेश्चन papers को पूर्ण रूप से आंसर की बना करके डाल दी है। हिंदी ए, हिंदी बी, सारे आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो टेंथ क्लास की प्लेलिस्ट है, यानी C B S C tenth class exam papers के नाम से जो प्लेलिस्ट है, वहाँ पर आप जाएंगे तो आपको सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे विद आंसर की। उसके अलावा मैंने जो भी है आपके सारे के सब्जेक्ट के पीडीएफ भी डाल दिए हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। अगर आप किसी के पास क्वेश्चन paper नहीं है तो उस सोल्यूशन को भी आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ के थ्रू, जो कि लिंक इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएगी। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की बात करूं तो अट्ठाईस नंबर में जो है आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में हम बात करते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर की, तो इसमें ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और थर्टी में आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, तो थर्टी वन नंबर जो है इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और इसके बाद में थर्टी टू नंबर जो क्वेश्चन है इसमें आपको बी ऑप्शन करेक्ट करना है। थर्टी थ्री में आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा जिसमें थर्टीन बाई हंड्रेड है। थर्टी फोर में आपका जो sixteen by three centimetre correct है, बी ऑप्शन करेक्ट है इसमें। थर्टी फाइव में ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा three by two, two by three. इसके बाद हम बात करें तो थर्टी सिक्स में जो है आपका आंसर आ जाएगा ninety eight centimetre square. Thirty seven में जो है इस टाइप का आपको एक सर्कल दिया गया है जो कि कलरफुल है और इस कलरफुल सर्कल को इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको जो यानी कि आप बोल सकते हैं ओलंपिक रिंग्स हैं और इसके अकॉर्डिंग आपको आंसर निकालना था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में थर्टी एट में आपका बी ऑप्शन करेक्ट होगा और थर्टी नाइन में आपका सी ऑप्शन करेक्ट होगा। फोर्टी नंबर में बी ऑप्शन करेक्ट होगा। तो इस तरह से ये सारे के सारे करेक्ट आंसर्स हैं। सेक्शन सी की बात करें तो यहाँ पर केस स्टडी है। इस केस स्टडी के अंदर आपको जो है पहले इस क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना होगा, इसके अकॉर्डिंगली जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनके आंसर्स देने हैं। तो मैं बता देता हूँ फोर्टी वन जो नंबर क्वेश्चन है इसका आंसर आ जाएगा forty eight, C option correct है। फोर्टी टू में आपका टू सेकेंड्स यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट है। उसके बाद में फोर्टी थ्री जो क्वेश्चन आएगा उसमें थर्ड आपका जो फोर्थ ऑप्शन है यानी कि डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा।
फोर्टी फोर में थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा और फोर्टी फाइव में ए ऑप्शन यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा थ्री। इसके बाद में सेकंड केस स्टडी है, इसको आपको पढ़ना है और फिर मैं आपको इसको आंसर्स को क्लियर करना है। तो चलिए मैं आंसर्स बता देता हूँ यहाँ से। तो इस टाइप का ये आपको जो है एक तरह से बास्केटबॉल का ग्राउंड दिया हुआ है या हॉकी फील्ड बोल सकते हैं, दोनों के दोनों सेम ही होते हैं, बस डायग्राम तो सेम ही होता है। तो इस तरह से हम बात करते हैं इस क्वेश्चन के आंसर्स की, जो कि 46 नंबर से स्टार्ट होता है। तो ए ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा और 47 में बी सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 48 में ए ऑप्शन, 49 में बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और इसके बाद में 50 नंबर जो लास्ट क्वेश्चन इसमें आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ये था आपका मैथमेटिक्स का आंसर की, और जो डिटेल सोल्यूशन है मैं आपको दे दूंगा बाद में। बाकी सब्जेक्ट्स के आंसर की आप सभी के देख सकते हैं, सभी के सभी अपलोड कर दिए गए, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए सब कुछ सॉल्यूशंस जो हैं अवेलेबल करा दिए जाएंगे टाइम रहते ही। Thank you very much for watching this video, have a good day.